चलिए दोस्तों, अब हम दीपावली के कुछ उपाय समझेंगे कि दीपावली को हमें क्या-क्या करना है, क्या-क्या नहीं करना है। दीपावली में माँ लक्ष्मी की कृपा आपके घर में आए, माँ लक्ष्मी स्वयं आके, आके आपके घर में वास करें। पर उन चीज़ों को समझने से पहले हम सबसे पहले जान लेते हैं कि दीपावली का मुहूर्त क्या है। दीपावली के दिन जो घर, दुकान, ऑफिस वाले हैं वो किस टाइम पर पूजन करें और दीपावली घर में हम किस समय पूजन करें। बाकी आपको इससे जुड़े हुए और भी उपाय और जानकारियाँ मैं आपको देने वाला हूँ। सारी पूरी टोटल जानकारी आज की वीडियो में आपको मिल जाएगी। मुहूर्त से लेके आपको घर में क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या आपको डूज एंड डोंट्स फॉलो करने हैं, क्या चीज़ें घर से निकालनी है, क्या घर में होनी चाहिए, इन सब की जानकारी आपको मैं देने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम समझते हैं दीपावली का पूजन किस समय पर होता है। दीपावली का पूजन होता है प्रदोष काल में, जो कि संध्या का समय एक समय माना जाता है। ये प्रदोष काल में दीपावली का पूजन होता है और दीपावली के पूजन के लिए दो तरह के लग्नों का चयन किया जाता है। एक होता है चर लगन जो कि मूवेबल होता है, एक होता है फिक्स लगन। फिक्स लगन यानी कि स्थिर लगन। अब इन दो लगनों में पूजन होती है। मान लीजिए दुकानदारी है आपकी, आपका ऑफिस है, आपका कोई कार्यस्थल है, तो वहाँ पर चर लगन में पूजा होती है, क्योंकि आपकी जो करेंसी है, आपका जो पैसा है, आपका जो इनफ्लो है वो चलता रहे। और जो घर की स्थिरता मानी जाती है, घर में कोई भी चीज़ आप पैसा इकट्ठा करते हो वो एक फिक्स डिपॉजिट की तरह होता है कि आपने घर में जोड़ रहे हो, वो रुका हुआ धन है, यानी कि जो घर में आ रहा है वो रुक रहा है, घर में जो आ रहा है वो रुक रहा है। कई लोगों को आपने देखा होगा घर में जुड़ा रखा हुआ पैसा नहीं रुकता है, घर पैसा रोकते रोकने की पूरी कोशिश करते हैं, नहीं रुकता है। यही कारण होता है कि जब भी स्थिर और चर लग्नों की बात आती है तब इन चीज़ों को देखा जाता है। और आपको मैं सबसे पहले बता दूं, जो भी कार्यस्थल में अपने कामकाज के एरिया में, ऑफिस वगैरह में पूजा करना चाहते हैं, उनका क्या समय रहेगा। दीपावली 24 तारीख को ही मनाई जाएगी, यानी कि 24 अक्टूबर को ही मनाई जाएगी। और सुबह का समय जो कि कार्यस्थल में अपने ऑफिस, दुकान या इस जगह में पूजन करना चाहते हैं तो 9:30 बजे से लेकर 10:30 बजे तक का एक समय माना गया है। इस समय के अंदर अंदर आप अपने दीपावली पूजन करिए, दुकानदारी जो भी आपके बही खाते वगैरह हैं सब कुछ इसको पूजन करिए और इस तरह से आप अपने दीपावली की पूजा करके प्रसाद वगैरह बांट सकते हैं। अब बात करते हैं शाम के समय की, जो कि आप घर में पूजा करेंगे। घर में जो पूजा करने का समय है वो शाम के 7 से 8 बजे का समय है। 7 से 8 बजे का समय है। आपने जैसे आप पूजा करते आए हैं, सच्ची श्रद्धा सच्ची निष्ठा से आप पूजा करिए। पर देखिए, हम पूजन का मुहूर्त जान लेते हैं, हम सब कुछ जान लेते हैं, पर जो बेसिक ज़रूरत है, जो बेसिक हमें ध्यान रखना है, उससे ही कहीं कभी चूक जाते हैं, जिसकी वजह से हम पूजा तो कर लेते हैं, माँ लक्ष्मी की कृपा नहीं आई, परेशानियां जस की तस। जबकि पूजा किस लिए की जाती है? ये माँ लक्ष्मी को बुलाने के लिए की जाती है, घर में खुशियाँ बुलाने के लिए की जाती हैं। ये खुशियाँ आपके घर में कैसे आएँ, इन सब की जानकारी आपको रखनी है।
दीपावली से पहले का समय या दीपावली का समय हम अपने घर की साफ सफाई कर लें। साफ सफाई करके घर में इत्र गंगा जल छिड़क लें और घर में खुशबू का माहौल होना चाहिए। हमारे जीवन में खुशबुओं का बहुत लेना देना है। आने वाली वीडियोस में मैं आपको खुशबू से लेके हर तरह की जानकारी दूंगा कि आपको काम अगर करते हो तो किस तरह की खुशबू इस्तेमाल करें, घर में किसी तरह की परेशानी है तो किस तरह की खुशबू इस्तेमाल करें, अगर किसी की शादी नहीं हो रही है तो खुशबू किस तरह से इस्तेमाल करें, यानी कि एसेंस, एक जो नेचुरल अरोमा ऑयल्स होते हैं उनकी कैसे घर में इस्तेमाल करें। ये सब जानकारियाँ मैं आगे आपके लिए लेकर आने वाला हूँ। घर में आप धूप बत्ती जलाते हैं, अगरबत्ती जलाते हैं, ये खुशबू के चीज़ें हैं। कैसे आपके लिए कौन सी खुशबू ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है और किस काम के लिए किस खुशबू का इस्तेमाल करें, ये एक बहुत बड़ी वीडियो है और आने वाली वीडियोस में यानी कि मैं इस जानकारी को शेयर करूंगा आपको पर, प्रत्येक प्रॉब्लम से हिसाब से, यानी कि आपकी क्या परेशानी है, कौन सी एसेंस को किस तरीके से आपने यूज़ करना है, किस तरह से अरोमा ऑयल को, किस तरह से खुशबू को आपको इस्तेमाल करना है, इसकी जानकारी आपको आगे मैं दे दूंगा। तो इसके लिए सारी जानकारियाँ जुटाई जा रही हैं, क्या क्या सामग्री है, सब कुछ जुटाई जा रही है। पर आपको अब क्या ध्यान रखना है, हमारे बड़े बुजुर्ग जैसे कहते हैं कि घर में साफ सफाई होनी चाहिए। साफ सफाई देखिए हमारे एक तो जिसे कहते हैं ईश्वरीय कृपा को दिलाने में मदद करती है और घर की साफ सफाई हमारे लोगों की हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी है। तो जहाँ पर साफ सफाई होती है वहीं पर ही माँ लक्ष्मी का वास होता है। तो ऐसे समय में आप अपने घर से पुरानी दवाइयाँ, बंद जो घड़ियाँ हैं, पुराने खोटे सिक्के, ये सब कुछ चीज़ें सब घर से बाहर कर दीजिए, आपके घर में नहीं होनी चाहिए। पुराने सिक्के जैसे कि आजकल के समय में पचास पैसा नहीं चलता है तो आपके घर में पड़े होंगे, इनको उठा के बाहर करिए। किसी तरह के इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, रद्दी हैं, कपड़े हैं, इन चीज़ों को आप हटाइए, घर से निकालिए। घर में जाले लगे हैं, किसी तरह से कहीं पर कोई प्रॉब्लम है, कहीं आपके घर के दरवाजे के पास कहीं गंदगी है, आप कचरा रखते हैं, कुछ भी है, इसको थोड़ा सा मैनेज करिए। और घर की जब आप सफाई कर रहे हैं, ऊपर से लेकर नीचे तक आप घर को अपने साफ़ कर रहे हैं, तो उस पानी में कुछ ना कुछ इत्र वगैरह डाल लीजिए। इत्र नहीं डाल सकते हैं तो आप सेंधा नमक डाल लीजिए। सेंधा नमक डालने से भी बहुत अच्छी तरीके से घर में पॉजिटिविटी आती है। सेंधा नमक की कुछ एक चम्मच भरकर आप डाल लीजिए, उस पानी से अपने घर की धुलाई करिए, सफाई करिए, पोछा लगा सकते हैं। और आपके घर में किसी भी तरह से आपके पुरानी दवाइयाँ हैं, कुछ आपके घर में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो काम की नहीं हैं, तो उनकी थोड़ा सा डायरेक्शन को चेंज करिए। अगर आपको घर से हटाने की ज़रूरत पड़ती है तो इनको हटा दीजिए, जो चीज़ें ज़रूरत की नहीं है उनको घर से निकाल दीजिए। घर के द्वार को ज़रूर आप साफ़ सुथरा रखिए और घर की जो दहलीज है उसको अच्छी तरीके से पानी से साफ़ कर दीजिए। घर के जो द्वार हैं उन पर आप स्वास्तिक के चिन्ह बना सकते हैं या फिर चंदन या हल्दी से स्वास्तिक चिन्ह बना सकते हैं। इस तरह से ये चीज़ें आप निशान बना दीजिए। और जो घर के हिस्से हैं, दोनों हिस्से, यानी कि घर की जो दहलीज होती है, दहलीज को ज़रूर आप दोनों कोनों पर आप सेंधा नमक की थोड़ी एक एक चुटकी आप भर के डाल दीजिए। इतना करने मात्र से ही आपके घर में पॉजिटिविटी आना शुरू हो जाएगी। और ये पॉजिटिविटी घर में लाना ज़रूरी है ताकि आपके घर में दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी का वास हो सके। और अगर आप इस दिन दीपावली के दिन सुबह ही अपने घर में आप रोज़ नाम का एक रूम फ्रेशनर आता है, यानी कि गुलाबों की खुशबू वाला रूम फ्रेशनर आता है या इत्र मिल जाता है, तो घर के सभी लोग इत्र का प्रयोग करें। अपने कान के पीछे लगा सकते हैं, अपने बाजू पर लगा सकते हैं। इस तरह से आप इत्र, वो भी गुलाब का आप इत्र इस्तेमाल करें। और घर में भी खुशबू आपके रहनी चाहिए, गुलाबों की खुशबू, क्योंकि गुलाबी और गुलाबों की खुशबू ये माँ लक्ष्मी जी को बहुत प्रिय है, बहुत पसंद है। इस तरह से आप अट्रैक्ट कर सकते हैं अपने घर में पॉजिटिविटी और प्रॉस्पेरिटी, दोनों ही चीज़ें। तो आप इन चीज़ों को इस्तेमाल करिए और ये सब चीज़ों का ध्यान रखिए। देखिए माँ लक्ष्मी आपके घर में कैसे वास करती हैं। दोस्तों बाकी और जानकारी के साथ मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।